हेलो बच्चा party, welcome to Commerce Adda247। My name is Harsh and I am your business studies mentor. बेटा जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि चौथी वीडियो जो होने वाली है वो स्टॉक एक्सचेंजेस के ऊपर होने वाली है, तो वो लेक्चर मैं आपके सामने लेके आ गया हूं। मेरे पीछे आपको आ, इंडिया के दो मेजर स्टॉक एक्सचेंजेस की फोटो नजर आ रही होगी। एक तरफ है हमारा बॉम्बे का stock exchange जिसको हम लोग बीएसई बोलते हैं, बॉम्बे stock exchange, और एक तरफ है हमारा दिल्ली का stock exchange जिसको हम लोग एनएसई बोलते हैं, यानी कि नेशनल stock exchange. और ये stock exchange वही जगह है जहां पे आपने सेकेंडरी market में पढ़ा था ना कि secondary market has a fixed location. तो भैया ये stock market ना वही जगह है जो सेकेंडरी market में मैंने आपको बताई थी। इन्हीं स्टॉक मार्केट्स के अंदर शेयर्स की ट्रेडिंग होती है और अगर आप इन्वेस्टर हैं तो आपको इन्हीं स्टॉक एक्सचेंजेस के माध्यम से शेयर खरीदना और बेचना पड़ेगा, ठीक है ना। तो चलो यार जानकारी लेते हैं आगे इन स्टॉक एक्सचेंजेस के बारे में। सबसे पहले बेटा बात यह समझ लो कि stock exchange की डेफिनेशन क्या है। According to securities contract regulation act 1956, according to securities contract regulation act 1956, stock exchange का मतलब क्या है वो समझ लो। Stock exchange means any body of individuals whether incorporated और नॉट, है ना, चाहे वो इनकॉर्पोरेटेड है चाहे वो इनकॉर्पोरेटेड नहीं है, इनकॉर्पोरेटेड और नॉट। तो मैं सारे मेजर पॉइंट यहां पे लिख दे रहा हूं जिससे आप क्या कर सकते हो, अपनी डेफिनेशन को अच्छी तरीके से बना सकते हो। Constituted for the purpose of assisting, for the purpose of assisting, regulating and controlling, regulating and controlling the business of buying and selling और डीलिंग्स इन सिक्योरिटीज। किसको कंट्रोल करना है? Dealing, buying and selling in securities को। अभी मैं सिर्फ लिख रहा हूं, अभी आपको सारी चीजें समझाता हूं, ठीक है। अब देखो यहां पे हमने सारी चीजें लिख ली है। भाई देखो सबसे पहली बात तो यह है कि stock exchange उन सारे लोगों का ग्रुप है, एक बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स है। अब चाहे वो बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स इनकॉर्पोरेट यानी कि रजिस्टर करवाई गई हो चाहे ना करवाई गई हो। अब मान लो बेटा मैं हूं, मेरा नाम हर्ष है, तो भैया मैं, मुझे अगर किसी कंपनी के शेयर खरीदने हैं तो रजिस्ट्रेशन की जरूरत थोड़ा ना है, भैया मैं इस देश का नागरिक हूं, मैं जाके शेयर खरीद सकता हूं, ठीक है ना। तो वेदर इनकॉर्पोरेटेड और नॉट। अब इसके आगे क्या लिखा हुआ है? Constituted for the purpose of assisting, regulating and controlling. Assist करना यानी कि हेल्प करना, रेगुलेट करना यानी कि चलाना, और कंट्रोल करना यानी कि पूरे stock exchange को कंट्रोल करना या पूरे शेयर्स की खरीदने और बेचने की प्रोसेस को कंट्रोल करना। तो असिस्टिंग, रेगुलेटिंग और controlling the business of buying and selling of securities, ठीक है ना बच्चा पार्टी। तो यहां पे इसकी बात हो रही है। कुल मिलाकर मैं आपको आसान भाषा में समझाता हूं, stock exchange ही वही जगह है, ये वही जगह है जहां पे आप शेयर्स को खरीद सकते हो और अपने शेयर्स को बेच सकते हो। अब ये डेफिनेशन थोड़ी टिपिकल लग रही होगी सुनने में, लेकिन टिपिकल है नहीं, मैं आपको बताता हूं। अगर आप ऐसे पढ़ोगे पार्ट्स में ना तो डेफिनेशन को लिख ले जाओगे। दूसरी बात बेटा, ये डेफिनेशन कानून के अंदर लिखी हुई है तो थोड़ा डिफिकल्ट होना बनता है। तो मैं आपको ले आता हूं बिल्कुल आसान चीजों पे, है ना। और वो आसान चीजें क्या है, जब आप stock exchange के फंक्शंस को समझोगे ना तो आप पूरे stock exchange को भी समझ जाओगे। जब आप स्टॉक एक्सचेंजेस के फंक्शंस को समझोगे तो आप स्टॉक एक्सचेंजेस को भी समझ जाओगे। देखो मैं क्या बोल रहा हूं, स्टॉक एक्सचेंजेस के कुछ फंक्शन है। सबसे पहले stock exchange एक तरीके का सेकेंडरी market है जहां पे आप सिक्योरिटीज को खरीद या बेच सकते हो। यानी कि stock exchange एक, अ, प्लेटफॉर्म देता है, एक ready made and continuous market देता है। Stock exchange एक रेडीमेड और कॉन्टिन्यूअस market देता है ताकि आप सिक्योरिटीज की सेल और परचेज कर सको। क्या कर सको? सिक्योरिटीज को खरीद और बेच सको। Stock exchange एक प्लेटफॉर्म है, एक रेडीमेड market है, एक कॉन्टिन्यूअस market है जिसके द्वारा आप सिक्योरिटीज को खरीद और बेच सकते हो, है ना। इसके लिए stock exchange लिक्विडिटी भी प्रोवाइड करता है और मार्केटेबिलिटी भी प्रोवाइड करता है। लिक्विडिटी का क्या मतलब होता है वो मैंने आपको पहले दूसरे हर लेक्चर में बताया है। लिक्विडिटी का मतलब ये पेन है, मैं market में ले जाके अगर बेचूंगा, देखो पेन गिर गया, कोई नहीं, ये पेन है और मैं इसको market में ले जाके बेटा अगर बेचना चाहूंगा तो ये बिक जाएगा, यानी कि ये पेन हाईली लिक्विड है। Anything which can be easily convertible, uh, convertible into cash is known as high liquid, ठीक है, यानी कि ये पेन लिक्विड है, ठीक है। Stock exchange ही वो प्लेटफॉर्म है जो सिक्योरिटीज को लिक्विड बनाता है, यानी कि सिक्योरिटीज को हम कभी भी कैश में और कैश को कभी भी सिक्योरिटीज में कन्वर्ट कर सकते हैं। और मार्केटेबिलिटी का मतलब है कि भैया यही तो market है ना, तो सिक्योरिटीज को market देता है कि भैया ये जगह है, आके खरीदो और बेचो। अगला, helps in determining the prices of the securities through the forces of demand and supply. Stock exchange एक तरीके का market है, सेकेंडरी market का नाम होता है stock exchange. तो क्योंकि ये एक तरीके का market है तो यहां पे सिक्योरिटीज के प्राइसेस भी तय किए जाते हैं according to the forces of demand and supply, supply और डिमांड के फोर्सेस के द्वारा, ठीक है। Stock exchange का फंक्शन क्या है? सिक्योरिटीज के प्राइसेस को तय करना। ओके, इसके अलावा stock exchange लोगों के अंदर यानी कि जनरल पब्लिक यानी कि हम लोगों के अंदर सेविंग का और इन्वेस्ट करने का, पैसा बचाने का और पैसा लगाने का सही जगह into the most productive avenues, ये भी काम करता है कि भैया जनरल पब्लिक के अंदर बचाने की और इन्वेस्टमेंट की हैबिट जो है वो डेवलप हो। इसके अलावा stock exchange एक लीगल फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है ताकि जो भी शेयर में खरीदना और बेचना चल रहा है ना वो फेयर हो और सेफ हो।
वो क्या हो, वो फेयर हो और सेफ हो, यानी कि कोई भी फ्रॉड, कोई भी मैल प्रैक्टिसेस ना हो रही हो। It helps the companies in raising finance. Stock exchange help करता है कंपनीज को फाइनेंस रेज करने में, यानी कि पैसा market से उठाने में, एंड कैपिटल फॉर्मेशन में हेल्प करता है। भाई ऑब्वियसली बात है, कोई कंपनी अगर शेयर इशू करेगी तो उसके शेयर बिकेंगे और पैसा कंपनी के पास आएगा, इसी को कहते हैं कैपिटल फॉर्मेशन। और ये सब क्यों हो पा रहा है? क्योंकि हमारे देश में stock exchange है, है ना। और बेटा इकोनॉमिक ग्रोथ में भी stock exchange का बहुत रोल होता है। अब इसके बाद stock exchange वही जगह है जहां पे आप स्पेकुलेशन कर सकते हो। स्पेकुलेशन का मतलब अगर मैं हिंदी में बताऊं तो उसका मतलब होता है कि दांव लगाओ और बाजी जीतो। तो क्या मैं यहां पे जुए की बात कर रहा हूं? नहीं बेटा, जुआ किस्मत से चलता है, लक से चलता है। लेकिन stock exchange का स्पेकुलेशन जो है ना वो रिसर्च से चलता है। आपकी रिसर्च मजबूत है, स्ट्रांग है और आप जानते हो कि किस कंपनी में कब इन्वेस्ट करना है और कब बेचना है, तो भैया आप पैसे कमा सकते हो in a controlled and restricted manner. ठीक है, अफलातून नहीं करना है, कंट्रोल मैनर में स्पेकुलेशन करना है। तो चलो अब सारे पॉइंट्स को एक बार और नजर मारते हैं। सबसे पहले stock exchange का बेसिक फंक्शन यह है कि सिक्योरिटीज को खरीदने और बेचने के लिए stock exchange एक रेडीमेड market प्रोवाइड करता है, जहां पे आप जाके सिक्योरिटीज को खरीद और बेच सकते हो। इसके अलावा सिक्योरिटीज को लिक्विडिटी प्रोवाइड करता है। सिक्योरिटीज के प्राइसेस को कौन तय करता है? Stock exchange by the forces of demand and supply. Okay, इसके अलावा सेविंग और इन्वेस्टमेंट की हैबिट डेवलप करता है लोगों के अंदर, एक लीगल फ्रेमवर्क बना के देता है ताकि फेयर और सेफ डीलिंग चलती रहे। कंपनीज को हेल्प करता है फाइनेंस को उठाने में और कैपिटल फॉर्मेशन में और पूरे देश की इकोनॉमिक ग्रोथ में। इसके अलावा हेल्दी स्पेकुलेशन है ना, स्पेकुलेशन जो हो वो हेल्दी हो, इसके बारे में बात करता है कि भैया जो दांव लगा रहे हो वो हेल्दी तरीके से, यानी कि आ, कोई फ्रॉड, कोई मैल प्रैक्टिस, कोई इनसाइडर ट्रेडिंग है ना, अंदर की इंफॉर्मेशन लीक करके पैसा नहीं कमाना है, जो करना है सही तरीके से करना है, ईमानदारी से करना है। और बेटा लास्ट यहां पे टॉपिक क्या है, लास्ट यहां पे टॉपिक जो हम लोग को पढ़ना है वो पता है क्या है, वो है डीमटेरियलाइजेशन। मैंने आपको पिछली वीडियो में पिछले वाले पार्ट में बताया था, जहां पे मैं आपको प्राइमरी और सेकेंडरी market पढ़ा रहा था, वहां पे मैंने आपको बताया था कि अगर एज अ इन्वेस्टर आपको सेकेंडरी market या प्राइमरी market में अपने शेयर्स को बेचना है या खरीदना है तो कैसे करेंगे, तो उसके लिए आपको खुलवाना पड़ेगा एक डीमैट अकाउंट। ठीक है, देखो बेटा पहले क्या होता था ना, पहले बेटा कागजों में शेयर्स होते थे, पहले कागजों में शेयर्स होते थे, लेकिन इन कागजों के साथ दो तीन नुकसान थे। पहला तो कागज पे नकली सिग्नेचर हो सकता है, यानी कि फॉर्जरी का नुकसान था, है ना। दूसरा, कागज के खो जाने का डर था, और तीसरा आ, आ, चोरी हो जाने का डर था, खो जाने का और चोरी हो जाने का। कागज में ये सारी चीजें थी, लेकिन अब ऑनलाइन शेयर्स को खरीदा और बेचा जाने लगा है। कैसे खरीदा और बेचा जाएगा ऑनलाइन? वो खरीदा और बेचा जाएगा डीमैट अकाउंट के माध्यम से।
ठीक है। और इस पूरी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? इस पूरी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं dematerialisation. Dematerialisation refers to the process of holding securities in electronic form. जब आप सिक्योरिटीज को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होल्ड करते हो उस प्रोसेस को हम लोग डीमटेरियलाइजेशन कहते हैं। एंड डीमैट अकाउंट जब से लोगों ने खुलवाया तो ना फॉर्जरी होने का डर रह गया, ना लॉस होने का और ना चोरी होने का डर जो है आपके अंदर रह गया। समझ रहे हो ना, कोई भी डर आपके अंदर बचा ही नहीं। ओके, तो भैया डीमैट अकाउंट खुलवाना पड़ेगा। डीमटेरियलाइजेशन इस पूरी प्रोसेस को कहते हैं। परंतु डीमैट अकाउंट खुलेगा कहां पे? डीमैट अकाउंट खुलेगा डिपॉजिटरी में। और डिपॉजिटरीज इंडिया में दो हैं। पहली है नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरीज लिमिटेड यानी कि एनएसडीएल, और दूसरी है सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज लिमिटेड यानी कि सीडीएसएल। पहली क्या है? National securities depository limited NSDL, और दूसरी है central depository services limited CDSL. बहुत ज्यादा इन डिपॉजिटरीज के डिटेल में नहीं जाना है, आपको सिर्फ और सिर्फ इतना समझना है कि ये दो डिपॉजिटरीज है, इन डिपॉजिटरीज के अंदर ही हमारे शेयर्स और, अ, डिबेंचर्स खरीदे और बेचे जाते हैं डीमैट अकाउंट के माध्यम से। The depository participant serves as a link between the investor and the depository. ठीक है, जो डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स होते हैं वो इन्वेस्टर और डिपॉजिटरी के बीच में एक लिंक की तरह जो है बेटा काम करते हैं। तो आई होप कि बच्चों आप लोग को ये पूरी जानकारी अच्छी लगी होगी, financial market और stock exchange के बारे में आपको सब कुछ समझ में आया होगा। ठीक है, अब यार ऐसे ही बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाई करने के लिए एंड रेगुलर और कॉन्टिन्यूअस पढ़ाई करने के लिए और अपने बोर्ड्स एग्जाम में बहुत एक्सेल तरीके से मार्क्स लाने के लिए ना आप क्या कर सकते हो, आप हमारे बैचेस में एनरोल कर सकते हो। बैचेस के बारे में मैं आपको जानकारी देता हूं। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, जैसे आपने हमारे Commerce Adda247 चैनल को इतना प्यार दिया ना, इतना सपोर्ट दिया और आपने उस पर मेहनत भी की बेटा, बिल्कुल वैसे ही आपको क्या करना है, अड्डा 24/7 की ऐप को डाउनलोड करना है। Free of cost app download हो जाएगी और ऐप को डाउनलोड करते ही आप जाओगे यहां पे सीयूईटी में। अब सीयूईटी में भाई आपको क्लास ट्वेल्थ और सीयूईटी दोनों की पढ़ाई करवाई जा रही है, तो आप अंडर ग्रेजुएशन एंट्रेंस एग्जाम पे गए, स्टोर पे जाना है और फिर उसके बाद आपको जाना है सीयूईटी कॉमर्स पे। सीयूईटी कॉमर्स पे जाके आप हमारे महापैक में एनरोल कर सकते हो। महापैक एक ऐसा पैक है जहां पे सीयूईटी और बोर्ड से रिलेटेड जितने भी बैचेस हैं उन सबका एक्सेस आपको मिल जाता है। इसके अलावा मॉक टेस्ट और किताबें भी आपको मॉक इसमें महापैक में मिल रही है, जैसा कि आप देख सकते हो। लाइव क्लासेस मिल रही हैं, वीडियो कोर्सेज मिल रहे हैं, टेस्ट सीरीज मिल रही हैं, ई बुक्स मिल रही हैं, क्विजेस मिल रही हैं, ठीक है ना। टेस्ट सीरीज यानी कि मॉक टेस्ट, और बहुत सारे मॉक टेस्ट मिल रहे हैं, आपको कोई कमी मॉक टेस्ट की नहीं पड़ेगी। जैसे ही बेटा आप यहाँ पे बाय नाउ पे क्लिक करोगे, बाय नाउ पे क्लिक करते ही आपको एक कूपन कोड लगाना है वाई सेवन सिक्स नाइन एंड उसको अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद जो इसका प्राइस फाइनल पड़ेगा वो आपको पड़ेगा सेवन एट एट फोर। पहली बात तो बेटा इनिशियल प्राइस नाइन फोर नाइन नाइन था, बट कूपन कोड अगर आप लगाते हो वाई सेवन सिक्स नाइन तो ये पड़ता है वाई वन सिक्स वन फोर के ऑफ पे आपको मिल जाएगा सात हजार आठ सौ चौरासी रुपए का, ठीक है ना। तो इस महापैक में एनरोल करने के फायदे ये है कि आपको बोर्ड्स के साथ साथ सीयूटी की प्रिपरेशन भी कराई जा रही है एंड ये सारे चैप्टर्स आपको बहुत अच्छे तरीके से विद क्वेश्चंस कवर करवाए जा रहे हैं। तो आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे एंड नेक्स्ट वीडियो के लिए भी आपको वेट करना है। नेक्स्ट वीडियो आएगी बेटा सेबी के ऊपर और नेक्स्ट वीडियो के लिए आपको टाइम से वो वीडियो मिल जाए इसके लिए Commerce Adda247 चैनल को सब्सक्राइब करना है। Bye bye, take care and have a good day.